मैंने कुछ साल पहले एक मूवी देखी तो उसका नाम याद नहीं आ रहा है सीन बता दो आपको याद है तो बता रहा है एक हीरो बैठा होता है प्लैटफॉर्म पे एक बैंच के उपर और सोच रहा होता है कि यार मेरी लाइफ में ये सारी चीज़े चल रही है मेरी फैमली का ये एकस्पेक्टेशन्स है लेकिन मैं करना ये चाहता हूँ लेकिन अगर मैं येतना सिक्योर जॉब छोड़के वहां जाऊंगा फिर सफल होंगा नहीं होंगा रिस्क लूँ ना लूँ ओ सारी चीज़े चल रही होती है लेकिन तभी उसके सामने से उसकी ट्रेन निकलती है और वह दौड़के उस ट्रेन को पकड़ लेता है क्या बोला नाम याद आगी है मूवी का कौन सा क्या नाम है MS Dhoni ओ येस MS Dhoni ही है उस तरह तो दोस्तो MS Dhoni के बारे में तो आपको पता है बट उसी प्लैटफॉर्म पे दो बेंच पड़े थे और दूसरे बेंच पे बैठा हुआ था DS Kony तो DS Kony जो था वो यही सोच रहा था कि मैं इस ट्रेन को पकड़ूं ना पकड़ूं मेरी life में ये सारे struggles हैं मैं सफल हो पा हुआ नहीं हो पा हुआ एक secure job है इसे छोड़ दिया तो क्या होगा अगर चीज़े मेरे हिसाब से नहीं हुए तो क्या होगा तो भैस आप आज भी DS Kony वहीं बैठे हुए है उसी platform पे टिकेट काट रहे हैं तो अगर आप life में कुछ achieve करना चाहते हो तो उठो और decision लो क्योंकि आज जो आपकी इस्तिति है आज जो आप सोच रहे होना उस bench पे बहुत सारे लोग बैठे हुए हैं लेकिन सफल हो ही होंगे जो भाग के अपने सपनों की train को पकड़ लेंगे